हिमाचर प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर द्वारा मापदंड पूरा करने पर 1242 स्कूलों में से 1104 नीजी स्कूलों को संबधता प्रदान की गई है जबकि 154 लंबित मामलों वाले स्कूलों को बोर द्वारा पत्र लिखे गए हैं जिस पर संबंधित 154 स्कूलों ने बोर चेर्मेन के पास अपील दर्ज की हैं स्कूल शिक्षा बोर के चेर्मेन डॉक्टर सुरेश कुमार सोनी ने बताया कि सत्र 2021 के लिए कक्षा नवी से बारवी की नवीनी करण संबधता कक्षा स्तरुनत एवं नई संबधता प्राप्त करने के लिए नीजी शिक्षन संस्थानों से आवेदन मांगे गए थे उन्होंने कहा कि रिपोर्ट के आधार पर बोर्ड के पास 154 मामले लंबित हैं जिनमें से कुछ रिजेक्ट हुए हैं और कुछ में खामियां पाई गई हैं अफिलेशन के लिए अभी जब कोविड चला हुआ था तो हम कोई इंस्पेक्शन नहीं कर पाए परस्तितियां थोड़ी ठीक होई तो फिर ऐसे पाट साला हैं जिनका फिर नरीक्शन करना था इंस्पेक्शन करना था कि वो सारे मार दंट पूरे करतें कि नहीं उसके लिए विभिन जो थी टीमें हमने गटित की थी बारा सो बताली स्कूल थे जिनने इफिलेशन के लिए अप्लाई किया था कुछ 네 अपडेशन के लिए भी अप्लाई किया था तो ग्यारा सो चार ऐसे पाट साला हैं जो कि सारे मार दंट पूरे करते हैं इंस्पेक्शन करनें ये देख लिया गया है तो उनको हमने आफिलेशन दे दिया है लेकिन ये सारी आफिलेशन जो होती है खासकर प्राइवेट स्कूलों की ये टेंपरेरी वर्ष के लिए होती है अगले वर्ष फिर होती है जिसे हम देखें कि सारी कि सारे मापदन वो पूरा करते हैं कि नहीं करते ह जाया सरकार या वोर्ड लागू करता है उसको भी पूरा करते हैं कि नहीं तो वो देखा जाता है अभी हमारे पास 154 पेंडिंग केस हैं कुछ रिजेक्टिड केस हैं कुछ में खामिया हैं जो उनको पतर लिखे गया हैं तो ऐसे 154 स्कूल उने अपील फाइल कर दी है जो की इसके पास आती है तो उस अपील को देखेंगे यदि वो मापड़न्ट पूरा करते होंगे तो उनको एफिलेशन दे देंगे दबारह इंस्पेक्शन करने के बाद अगर नहीं करते होंगे तो उनको नहीं देंगे सिटी चैनल के लिए धरमशाला से नरिपजीत निपपी की रिपोर्ट